मद्यप्रदेश के बढ़वाह में नावगट खेडी इस्तित नर्मदा नदी के पुल से रातरी में करीब 3 बजे सोया बिन से भरा ट्रक खंडवा से देवास जाते समय और नियंत्री थोकर पुल की रेलिंग तोड़ते हुए नर्मदा नदी में गिरा घटना में ट्रक के चालक 27 वरिशिय गोपाल पिता शामलाल निवासी उज्जेन और 21 वरिशिय चालक गंपत उम्राव निवासी आमला जिला आगर दोनों को गंभिर घायल अवस्ता में पुलिस दायल हंडेट द्वारा तुरंत मोके पर पहुँचकर बढ़वा के शास के अस सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले दिवाली के त्योहार पर राहत गड़ के बाजारों में रोनक देखने को मिली और व्यापारियों ने दिपावली पर्व पर होने वाली खरीदी के लिए बाजारों को सजाया है दिपावली पर्व पर सोना चांदी, बर्तन, मोटर बाई, कपड़ा, इलेक्ट्रोनिक्स और मोबाईल शोप पर ग्रहा की भी जोरों पर हैं त्योहारों के चलते लोग अपने परिवार के साथ खरीदी करने निकले हैं दिपावली पर्व पर दुकानदारों व्यापारियों ने अपनी अपनी दुकानों शोरों को बहतर धंग से सजा कर रखा है राहत गड़ से सलमान कुरेशी की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भुलें विधायक सचिन बिरला ने इंदोर इच्छापूर हाइवे इस्थित अवंती सूत मिल का किया दोरा धन्तेरस के मोके पर मिल में मोजूद मशीनों और संपत्तियों की पूजा अर्चना भी की इस मोके पर सूत मिल की कोलोनी में रह रहे लोगों ने विधायक को बताई समस्या शुक्रवार सुबह करीब 12 बजे अवंती सूत मिल पहुँचे विधायक सचीन बिरलास सबसे पहले श्री सिद्धेश्वर महादेव मंदीर पहुँचे जहां भगवान का पूजन अर्चन किया इस दोरान बड़ी संख्या में कॉंग्रेस कार्य करता भी शामिल हुए मंदीर में पूजा अर्चना के बाद विधायक सूत मिल पहुँचे जहां उन्होंने जन प्रतिनिदियों और सूत मिल प्रबंधक के साथ मिल कर मशीनों और संपत्यों की पूजा अर्चना की इसके बाद मिल में चल रहे कारियों को निरिक्षन कर जानकारिया हासिल की निरिक्षन के बाद जैसे ही विधायक सूत मिल परियुसर पहुँचे उन्हें महिलाओं ने घेर लिया महिलाओं ने कहा कलेक्टर ने मिल की संपत्तियों की निलामी प्रक्रिया के लिए आदेश जारी किया है इसके तहट मकान भी निलाम किये जाएंगे अगर मकानों की निलामी होगी तो हम बेघर हो जाएंगे इस पर विधायक सचिन बिरला ने कहा निलामी की प्रक्रिया को निरस्त करने के लिए कलेक्टर के साथ मुख्य मंत्री से भी चर्चा करेंगे विधायक ने बताया कि मिल की करीब 5 करोड की संपत्ती पर बेंक अधिकारियों की मिली भगत से करीब 46 करोड का लोन ले लिया है इस मामले में पहले ही FIR हो चुकी है लेकिन गबन करता अब भी पुलिस की पकड से दूर है जिनने भी गिरफतार किया जाएगा हरियाना में बहतर प्रदर्शन और जाबुआ उपचुनाओं में पार्टी की जीत पर विधायक बिरला ने कहा इस बार दीपावली कॉंग्रेस के लिए अच्छी है साथ ही उन्होंने प्रदेश वासियों को शुप कामनाये भी दी सनावा से प्रभु दोगाया की रिपोर्ट उसका पूजन करने आया थे और महा लक्षपी साथ हम लोगे मांग रहे हैं कि अथावत यह मिल चलती रहे इसी तरह और यहां पर सारे लोग जो रोजगार से लगे हुए उनको भी रोजगार मिलता रहे और अन्य लोगों को भी रोजगार के आउसर मिले इस भाव को लेकर को आपरेटिव बेंग ने एक नोटीस ताम यहां पर चस्पा किया है और विग्यप्ति भी निकाली है कि यहां की जो संपत्ति के आसपास जो मकान बने वे हैं उनको निलाम करना है उसको लेकर भी यह मामला ऐसा है जिला सहकारी केंद्री बेंग से अवंती मिलने के तो सारा दोका दड़ी और गबन करते हुए